आज हम यहाँ पर ये Ulta Vada Pav बना रहे हैं तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक मिक्सी के जार में पाँच से छः जितनी हरी मिर्ची ले रही हूँ, इसे तोड़कर डाल रही हूँ मैं इसमें। छः से सात जितने ये लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा ये हरा धनिया भी डाल रही हूँ। आधा टीस्पून जितना ये जीरा भी इसमें डाल दूँगी। अभी मैं इन सारी चीज़ों का बारीक paste तैयार कर लूँगी इस तरह से। अभी मैं यहाँ पर इस बाउल में दो कप जितना ये besan atta ले रही हूँ। आधा कप जितना ये chawal ka atta भी मैं इसमें डाल दूँगी। थ्री फोर्थ टीस्पून जितना ये नमक भी मैं इसमें डाल रही हूँ। वन फोर्थ टीस्पून जितना ये haldi powder और ये आधा टीस्पून जितना लाल मिर्ची का पाउडर भी मैं इसमें डाल रही हूँ। अभी मैं इसमें वन फोर्थ टीस्पून जितना Ajwain हाथ से क्रश करके डाल दूँगी। अभी हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक batter तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा गाढ़ा या फिर पतला नहीं बनाना है, मीडियम कंसिस्टेंसी का batter हमें बनाना है। आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी। यहाँ पर kadhai में दो टीस्पून जितना तेल गरम हो चुका है, आधा टीस्पून राई और आधा टीस्पून जीरा मैंने इसमें डाल दिया है। अभी मैं इसमें एक paste डाल रही हूँ जो हमने तैयार करके रखी है और इस paste को हम इसमें भून लेंगे तेल में एक आध मिनट के लिए। और आधा टीस्पून जितना haldi powder भी डाल दिया है, हल्का सा भून लेंगे। अभी मैं इसमें आठ से दस जितने उबले हुए आलू को हाथ से तोड़ लिया है, इसे मैं इसमें डाल रही हूँ। छिलके हटा दिए मैंने इसके। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन सारी चीज़ों को। थ्री फोर्थ टीस्पून जितना ये नमक भी मैं इसमें डाल रही हूँ। नमक की क्वांटिटी आप अपने पसंद से रख सकते हो। अच्छे से मिला लेंगे इन सारी चीज़ों को हम। यहाँ पर मैंने pav को स्लिट करके रखा था, इसमें मैं ये stuffing डाल रही हूँ। अच्छे से दबा दबा कर ये stuffing डाल दूँगी इसमें, pav को भी दबा लेंगे। यहाँ पर इस batter में दो पिंच जितना ये baking soda मैं इसमें डाल रही हूँ। अच्छे से मिला लूँगी इन सारी चीज़ों को। और जो pav हमने stuff करके रखा था इसमें डिप करके ले रही हूँ, अच्छे से डिप कर लेंगे। और अभी मैं इसे fry करने के लिए kadhai में डाल दूँगी। तेल गरम हो चुका है हमारा, इसमें डाल रही हूँ मैं इसमें। अभी हम इसे अच्छा golden कलर आने तक fry कर लेंगे। अच्छे से पलट पलट कर हमें इसे fry करते रहना है। ये बूंदी इसमें से हटा दूँगी, ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनती है। ये हमारा बहुत ही टेस्टी Ulta Vada Pav बनके तैयार है। इसे मैंने निकाल लिया है एक प्लेट में। इसे मैं आपको कट करके भी दिखा देती हूँ। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है ऊपर से और अंदर से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए, और रेसिपी देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।